हाई फ्रेंड्स आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो आज ख़बर आ रहे हैं इंटेक्स की तरफ से ख़बर की माने इंटेक्स ने मंगलबार को भारत में अपना पहला 4G Enable Voyalty Feature Phone टर्वो प्लस 4G भारत में लॉंच कर दिया है इंटेक्स ने इस फोन का एलान मुकेशंबानी द्वारक जियो का फीचर फोन के एलान किये जाने के बात किया यह फोन कंपनी की नवरतन सीरीज के तहट आया है और साथ ही इस सीरीज में 8 दूसरे फोन मॉडल भी है जिनकी कीमत 700 रुपे से लेकर 1500 रुपे के बीच में रखे गई है चलिए मैं शॉर्ट में बता देता हूँ फोन का स्पेसिफिकेशन किस तरह से होगा 2.4 इंच की इसकी डिस्पले दी गई है जो की QVGA होगी यह काई OS Software वर्जन पर काम करेगा इसमें Dual Core प्रोसेसर के साथ में 512 MB की रेम दी गई है और साथी 4G भी इंटर्नल स्पेस दिया गया है जिसे आप चाहें तो 32 GB तक Extend कर सकते हैं इस 4G फोन में कैमरा होने वाला है 2 Megapixel का और वहीं Front Facing Camera होगा इसका BGA साथी 2000 MB की बैटरी दी गई है जो कि यह प्लस पॉइंट है छुटी स्क्रीन है पर्फॉर्मंस बैटरी के मामले में अच्छा ही होगा तो दोस्तो कुछ इस तरह से Intex ने एलान किया है अपने इस फोन के बारे में और हाँ एक और सवाल क्या इसमें जियो की SIM चलेगी या नहीं तो फ्रेंड्स यह वोल्टी सपोर्टिट फोन इसमें जियो की SIM भी काम करेगी तो दोस्तो बस आज के लिए इतना ही मैं उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा आया है तो लाइक करें शेर करें और अगर यह चनल आप पहली बार देख रहे हैं तो हमारी चनल को सब्स्राइब करना ना भूले मैं हर तरह के टेक रेलेटिज जानकारी आपके लिए लाता रहता हूँ तो मिलते हैं अगले अपडेट में तब तक के लिए बाबाए